कोविट के खिलाफ जंग की शुरुवात जनवरी में हुई थी फरवरी के पहले सब्ता में ही प्रधान मंत्री जी ने एक ग्रूप अफ मिनिस्टर्स बनाया था आज हमारे उस ग्रूप अफ मिनिस्टर्स की 21 बैठक हुई है और इन बैठकों में हम जो भी करंट नेशनल और इंट्रनेशनल सिच्वेशन होता है उसको सभी अपने मेम्बर्स के साथ शेयर करते हैं और आज की इस 21 बैठक में भी जो हमारी नेशनल लेवल पर और ग्लोबल लेवल पर जो भी कोविट के खिलाफ लडाई में जो भी सिच्वेशन है उसको एक नेशनल सेंटर फॉर डि प्रेजन्टेशन के दुआरा शेयर किया गया और उसके साथ साथ अभी जो आनेवाले समय में देश के लोगों के लिए वैक्सीन उपलब्द करा पाना और उस वैक्सीन को प्रायर्टी ग्रूप को दे पाना उसके लिए जो भी रुणनीती बन रही है जो उसके लिए तैयारियां चल रही है उसके लिए क्या thinking चल रही है उस सब को group of ministers के साथ share किया गया है हम सब जानते हैं कि अभी आज शायद चौधवा लगातार दिन है जब हमारे active cases की संख्या ये एक million से लगातार कम है और उच्छे पाच्छे दिन से देखे तो और भी जादा जो है एक level से कम है हमारा दुनिया में सबसे जादा recovery rate लगबग 87 प्रतिशत के आसपास पहुँच रहा है हमारा fatality rate दुनिया में सबसे कम 1.53, 1.53 प्रतिशत के करीब है अभी भी हम एक million से जादा रोज test कर रहे हैं 1927 laboratories हमने देशपर में create कर दी है लाखों की तादाद में सब प्रकार के beds देश में create हो गए है quarantine centers create हो गए है परयाप मात्रा में N95 mask ventilators और PPE kits सारे देश को दे दिये गए है vaccines के संदर्ब में भी हम देख रहे हैं कि इस समय जबकि दुनिया में लगबग 200 vaccine candidates काम कर रहे हैं इन 200 vaccine candidates में लगबग 151 candidates pre clinical phase में है pre clinical trials के phase में है लगबग 40 42 के करीब यह clinical trials के phase में है अगर हम इन सब में पूरे दुनिया में गिंती करें तो 9 vaccine candidates ऐसे हैं जो की clinical trials के phase 2 और phase 3 में है यानि slightly advanced stages में है इन दुनिया के 9 vaccine candidates में से तीन भारत के अंदर है और वो तीन भारत में जो है उन में से एक phase 3 के अंदर जा चुका है और दो phase 2 के advanced stages में है इन सब के अधार पर हमारे को यह उमीद है कि जैसे नया वर्ष प्रारम होगा उसके बाद कभी भी हमारे को यह vaccines जो है यह देश में मिलने की संभावना है जैसा मैंने पहले भी कहा है आज इस presentation में भी बताया गया है कि हमारी उमीद है कि जुलाई तक हम देश में 400 से 500 मिलियन डोजिज वैक्सीन के उपलब्द कराके देश के 20 से 25 करोड लोगों को वैक्सीन देने की शमता रख पाएंगे उस शमता के अनुरूप संभावित शमता के अनुरूप जो जो तयारियां करनी है किन-किन लोगों को किन-किन सैक्शन को ससाइटी के प्राइटाइज करना है और वो भी सब कुछ साइंटिफिक जिश्टी से उसके लिए सारे वर्ड का जो स्टाटेजी है उसको चाहे वह सेंटर फोर डिजीज कंट्रोल यूएस हो चाहे वह विश्व स्वास्त संगठ हो उसको अध्यन किया जा रहा है उसके लिए डिजीटल प्रेटफॉर्म्स को जो है उसके वैक्सीन के डिलिवरी के हिसाब से तयार किया जा रहा है ईविन प्रेटफॉर्म जो है और साथ में सारी स्टेट गॉर्मेंट्स को उसके लिए तयार किया जा रहा है उनसे लिस्टे वगरा सब प्रकार की बनवाई जा रही है और हमारे को इसके लिए जो जो कुछ तैयारी करनी है जो कोल्ड चेन का एक्विपमेंट है दूसरी जो नॉन वैक्सीन एक्विपमेंट्स हैं कोई सिंजीज हैं दूसरी चीज़ा यानि हर इस तर पर बहुत विस्तार से तैयारिया हो रही है उन सब चीजों की जानकारी आज दिगई है इस मीटिंग में साथ जूहाएं ये भी बताये गया कि अभी भी कुछ City's और कुछ States में हमारे Cases जो है वह सारे कंट्री आने वाली सर्दी में खास कर जो हमारे तहवार आ रहे हैं उनके अंदर विशेश साब्धानी कोविड एप्रोप्रियेट बिहेवियर मास्क दोगज की दूरी और साथ में हाथों की और रेस्पिरेटरी हाईजीन इस पर बार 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 हमारा आगरह है कि इस पर देश के लोग ध्यान दें तो निश्वित रूप से आने वाले समय में जिस तरह से दुनिया में सबसे ज़्यादा रिकवरी रेट और सबसे कम फैटालिटी रेट हमारा है हम कोविड के उपर निर्णायक विजे प्राप्त करेंगी है